हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे class 3 की इंग्लिश की वर्कशीट नंबर 160 जो कि 3 फरवरी 2021 की है और आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ली गई है। इसका आज हम एक न्यू यूनिट करने जा रहे हैं, the ship of the desert. ये आपका एक चैप्टर है, यूनिट नंबर 10 है ये, सिमिलीज, ठीक है। तो चलिए आज की वर्कशीट को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास ही पहुंच सके। तो चलिए देखते हैं आज की worksheet. Let's start. Good morning my dear children. Good morning प्यारे बच्चों। What a lovely day. आज कितना सुहावना दिन है, कितना प्यारा दिन है। Yesterday, deep in the forest, a lion met a camel and they talked about themselves. तो मतलब कल की बात है, फॉरेस्ट था, एकदम जंगली सा फॉरेस्ट था, यानी आपने जंगल देखा है ना, तो एक जंगल था, उसमें एक लॉयन, एक शेर, एक कैमल से मिला, एक ऊँट से मिला। And they talked about themselves. उन्होंने और उन्होंने एक दूसरे के बारे में बात की। तो बोला गया है कि एक जंगल में एक शेर एक ऊँट से मिला और उन दोनों ने बात की। Would you like to know what they spoke about? क्या आप जानना चाहेंगे उन्होंने क्या बातें की? तो ये आपका the ship of the desert वाला चैप्टर है ना, उसी से रिलेटेड, मतलब उसी की ये चैप्टर की कुछ बातें दे रखी हैं। Hello, who are you, never saw you here before. अब लॉयन कहता है कैमल से, हेलो आप कौन हो, मैंने आपको कभी देखा नहीं। तो ऊँट कहता है I am camel, मैं ऊँट हूँ, मैं कैमल हूँ। People also call me the ship of desert. और पीपल मुझे शिप ऑफ डेजर्ट भी कहते हैं, यानी जो डेजर्ट होता है उसका जहाज, रेगिस्तान का जहाज। What about you, तो तुम्हारे बारे में तुम कौन हो? तो ऊँट, ऊँट बोलता है कि मैं तो कैमल हूँ और लोग मुझे शिप ऑफ डेजर्ट भी कहते हैं, लेकिन तुम कौन हो? तो अब लॉयन जवाब देता है I am lion, मैं शेर हूँ। And I am called the king of the forest, मुझे जंगल का राजा कहा जाता है, ठीक है। Because I am very brave, क्योंकि मैं बहुत ही बहादुर हूँ, काफ़ी ब्रेव हूँ। ब्रेव का मतलब होता है बहादुर। Why are you called ship when you are an animal? लेकिन ये बताओ, अब लॉयन पूछता है ऊँट से, ये बताओ तुम्हें जहाज क्यों कहा जाता है जबकि तुम तो एक जानवर हो? तो अब कैमल जो है, ऊँट जो है, वो जवाब देता है it is because I can walk easily on hot sand, I can also survive without food and water for weeks in the desert. ऐसा इसलिए क्योंकि जो रेगिस्तान होता है उसकी जो मिट्टी होती है, सैंड होती है, उस पर मैं आसानी से चल सकता हूँ और मैं बिना खाने के रह सकता हूँ और मैं अपने अंदर पानी को स्टोर कर लेता हूँ काफ़ी हफ्तों तक रेगिस्तान में। तो ये जो ऊँट होता है उसने जवाब दिया कि मुझे जहाज़ इसलिए कहा जाता है रेगिस्तान का क्योंकि मैं आसानी से मिट्टी पर चल सकता हूँ रेगिस्तान की और बिना खाने के रह जी सकता हूँ और पानी को अपने अंदर स्टोर करके रख सकता हूँ। समझ गए? तो जो ऊँट होता है वो काफ़ी हफ्तों तक पानी को अपने अंदर ही जमा कर कर रखता है। ठीक है, तो उसे बार बार पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि उसके अंदर ही पानी जमा रहता है काफ़ी हफ्तों तक। Did you notice that the lion said that he was brave? तो अब देखिए, ये हमने पढ़ी एक छोटा सा कहानी का हमने थोड़ा पार्ट पढ़ा। अब हम देखते हैं आगे क्या बोला गया है। क्या आपने नोटिस किया, ध्यान दिया कि लॉयन जो ऊपर बातें कर रहा था तो उसने बोला कि वो ब्रेव है, वो बहादुर है। हाँ, हमने पढ़ा था ना, इधर बोलता है I am lion, I am called the king of the forest because I am very brave, क्योंकि इसने बोला था ऊपर कि मैं काफ़ी बहादुर हूँ। तो वही पूछा गया, आपने ध्यान दिया कि लॉयन कहता है ऊपर कि वो काफ़ी बहादुर है। Have your parents ever told you that you are as brave as a lion? कि भी कभी आपके पेरेंट्स जो हैं, आपके माता पिता जो हैं, उन्होंने आपसे कहा है कि आप एकदम बहादुर हो शेर की तरह। Such a comparison is called simile, यानी ऐसा कंपैरिजन करना, ऐसी तुलना करना, इसको हम सिमिले कहते हैं। It is a figure of speech, ये एक स्पीच का फिगर है। अब चलिए हम पढ़ते हैं सिमिले के बारे में। सिमिले क्या चीज़ है? देखिए, सिमिले का मतलब होता है तुलना करना दो चीज़ों की। जैसे अगर आपकी मम्मी पापा आपसे बोलें कि आप शेर की तरह बहादुर हो, तो ये आपकी और शेर की तुलना हो रही है कि आप शेर की तरह ही बहादुर हो, ठीक है, कंपैरिजन हो रही है, तुलना हो रही है, तो उसको हम सिमिले कहते हैं। अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं, आपको अच्छी तरीके से समझ आएगा फिर। It compares two things using like और एज। ये दो चीज़ों की तुलना करना होता है। सिमिले का मतलब दो चीज़ों की तुलना करना होता है लाइक और एज लगाकर। जैसे she is as slow as a snail, मतलब वो लड़की एकदम धीरे चलती है एस स्नेल की तरह। तो स्नेल एक इंसेक्ट होता है जो काफ़ी धीरे चलता है बच्चों। तो एक लड़की से बोला जा रहा है कि वो लड़की बहुत धीरे चलती है स्नेल की तरह। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, इसमें दो चीज़ों की तुलना की जा रही है, एक तो उस लड़की की और एक स्नेल की। तो दो चीज़ों की तुलना करना, तो इसको हम सिमिले कहेंगे। और यहाँ पर एज का यूज़ हो रहा है, she is as slow as a snail. तो यहाँ एज या लाइक, एज का यूज़ हो या लाइक का यूज़ हो, उससे भी हम सिमिले कहते हैं। यानी दो चीज़ों की तुलना करना एज और लाइक का यूज़ करके। तो एक वाक्य में हम एज या लाइक का यूज़ करके दो चीज़ों की तुलना करें तो उसको हम सिमिले कहेंगे। बहुत इजी है, आप एक बार फिर समझिए। कुछ और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। Let's take a few more example. चलो एक एग्जाम्पल हमने लिया, as light as a feather, यानी एकदम हल्का जैसे कि एक पंख होता है। तो यहाँ पर देखिए as light as a feather, यानी अगर किसी सामान को बोला जाए कि ये सामान तो इतना हल्का है जैसे कि पंख की तरह, एकदम पंख की तरह। अगर ऐसा बोला जाए कि ये सामान, ये सामान एकदम पंख की तरह हल्का है, तो किसकी कंपेयर हो रही है, उस सामान की और उस पंख की, तो इन दोनों की तुलना की जा रही है। ठीक है, तो इसको हम सिमिले बोलेंगे।
यहाँ पर एज का प्रयोग हो रहा है, as light as a feather, as, जहाँ पर एज और लाइक का प्रयोग हो वो सिमिले, ठीक है। अब second, as white as a snow, एकदम सफ़ेद जैसे कि स्नो हो, स्नो आपने देखी ना, बर्फ़ हो, एकदम वाइट जैसे कि बर्फ़ हो। अब जैसे पेपर को कहा जाए, ये पेपर तो इतना वाइट है कि जैसे स्नो हो, समझ गए। तो पेपर और स्नो की तुलना की जा रही है, ठीक है। तो ये सिमिले हो गया। तो यानी दो चीज़ों की तुलना करना, तुलना यानी कंपेयर, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Now let us make take some more example of the similes and fill in the blank with the help of pictures provided. अब देखिए हमें यहाँ पर कुछ और एग्जाम्पल्स लिए हैं सिमिलीज के। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं ना, इसकी मदद से आपको ये भरने हैं। As proud as a dash, यानी इतना घमंड जैसे कि कौन करता है, एज प्राउड एज अ, देखिए कौन है, पिकॉक है, मोर है। तो मोर को घमंड होता है ना, वो बहुत सुंदर होता है, तो उसमें खुद को घमंड होता है उसको। तो ये हो गया proud, as proud as a peacock, ठीक है। एज वाइज एज एन, मतलब एकदम वाइज, एकदम सीधा जैसे के लिए एक उल्लू यानी आउल होता है, तो यहाँ आउल आ जाएगा। और थर्ड है एज बिजी एज अ, इतना बिजी जैसे कि एक मधुमक्खी होती है, बी होती है, ठीक है, bee. As big as a, मतलब उतना बड़ा जैसे कि एक वेल होती है, वेल, ठीक है। तो ये हो गई हमारी सिमिलीज। I hope आपको सिमिलीज का मतलब समझ आया होगा। एक और बार हम देख लेते हैं। सिमिलीज वो होती हैं जैसे दो चीज़ों की तुलना करना। तो as busy as a bee, एकदम वैसे बिजी जैसे के लिए एक मधुमक्खी हो, यहाँ पर भी तुलना की जा रही है। As big as a whale, यानी उतनी बड़ी जैसे के लिए एक वेल हो। वेल आपने देखी है ना, ये वेल होती है जो हमें पानी में मिलती है, बहुत बड़ी होती है ये। तो बोला गया है उतना बड़ा जैसे के लिए वेल हो, तो ये हमारी तुलना की जा रही है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे सिमिलीज होती हैं इन चीज़ों को जिनमें तुलना की जाए एज लगाकर, एज प्राउड, एज अ, ठीक है। तो इनको हम सिमिलीज कहते हैं। I hope आपको समझ आया होगा। Let's have some more fun by doing exercises given on the page number 150 of the English workbook. यानी आपको कुछ और मज़े लेने हैं और कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस करनी है तो आप 150 पेज नंबर कर सकते हैं अपनी इंग्लिश की वर्कबुक का, ठीक है। आपके पास इंग्लिश की वर्कबुक होगी, उसका 150 पेज नंबर आपको करना है, ऐसे ही कुछ एक्सरसाइज करनी है तो, ठीक है। तो ये थी आज की वर्कशीट। I hope आपको समझ आई होगी, सिमिलीज समझ आए होंगे और हमने चैप्टर की कुछ चीज़ें पढ़ी यहाँ पर, ये भी आपको समझ आई होंगी। सो, अगर कुछ भी समझ नहीं आया तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, जिससे बच्चों वो भी जल्दी से जल्दी वर्कशीट को पूरा कर सकें। Okay, thank you for watching.